आपका Master Cookie चैनल में स्वागत है आज हम सिखेंगे पनीर मटर की सबजी कैसे बनाते हैं टेस्टी टेस्टी यह देखिए हमने टमाटर काट लिया है दो बिक साइज और यहां पर हमने दो बिक साइज की अनियन कट कर लिये है प्याज को और यह तीन हरा मिर्च और यह अदरक औ का पेश्ट बनाएंगे ग्राइंडर में ग्राइंडर करके पुरा मसीन में और यह देखिए यह हमने हडी मटर ले लिया है मार्केट से आती ना फ्रेंड्स हुआ वाली और इसे पानी में गरम के उबाल लिया है ताकि इसे किटानों बलाब निकल जाए इसका और यह देख यह है धन्या पॉडर एक चमच यह है जीरा एक चमच यह है नमक स्वाद अनुसार और यह है पनीर मसाला यह जरूर लिजेगा इससे फ्लेवर अच्छा आता है इस तरह काटेंगे लिए इस सारे पनीर को आप इस तरह काट दीजेगा अब इसमें जो हम पेश्ट बनाए थे टमाटर लासू अधरक प्यास का वह हमें डाल रही है इसमें हमें दो चमच यह पाउडर हल्दी एक चमच जीरा एक चमच जीरा एक चमच डन्या पाउडर एक चमच आप स्वादनुशा टाली डिए अब इसको चितरा प्लिस कर दीजे अ कि अ में में पूझे लोग पाण तुरह नहीं हमी आप रघ्र माटमेट को ड़किए तो ड़को में कोई तो भाल में से अग्यू में इसको जोगी को तो यह जो जा गया पॉर्स तरह त्यार हो गया है पुजा गया पानी आयड करेंगे थोड़ा पहले पानी आयड कीजिए इसको अच्छी तरह से आप मिक्स कर दीजिए तो अब फॉर पानी मिला है पर शोके आप पानी नहीं टालना इसमें करेंगे हमने सब पानी डोज एड़ के अभी सब पानी राइड कर रहे है इसको अच्छी तरह साफ निक्स कर दीजिए इसको आप ढग दीजिए तेके फ्रेंड हमरा हो चुका है यह देखे पानी हो चुका है वाव बहुत अच्छा लग रहा है टेस्टी लग रहा है अब इसमें जो धन्या पता कट किये थे वे डाल रहा है इसको बना के देखेंगा आपको कमेंट करके जुरूर बताएगा और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्राइब कर लिजेगा फ्रेंड्स रहा है